नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश। तो आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इस वाले पेपर में जो ग्राफाइट स्केच है वो अच्छा होता है या फिर नहीं। एटी जी वाला पेपर है। तो जैसे कि मैंने पहले आप लोगों को ऐसे वाटर कलर पेंटिंग करके भी दिखाया था, अभी देखते हैं इस वाले पेपर में जो ग्राफाइट स्केच है वो ज़्यादातर होता है या फिर नहीं होता है, Practice के लिए सूटेबल रहता है या फिर नहीं रहता है, वो मैं आप लोगों को डिटेल में दिखाऊंगा। और एक्चुअली इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा आई, नोज़ और जो लिप्स का पार्ट है वो इजीली Beginners के लिए कैसे ड्रॉ किया जाता है, वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो एक bonus टिप होगा आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले मैं स्टेडलर पेंसिल का यूज़ करने वाला हूँ, जो कि टू बी लीड है इसके अंदर, उसका थोड़ा सा यूज़ करूँगा। और अभी टॉम्बो मोनो ज़ीरो इरेजर जो होता है उसका भी थोड़ा सा यूज़ करने वाला हूँ। और अभी ब्लेंडिंग के लिए ब्लेंडिंग स्टम्प एक लिया हूँ। और अभी ये बेसिक सा ब्लेंडिंग स्टम्प है। और अभी सिक्स बी की पेंसिल का थोड़ा सा डार्क करने के लिए यूज़ कर रहा हूँ। अभी ये चारों जो मटेरियल्स है ये बेसिक काम करने के लिए यूज़ होता है। तो सबसे पहले ऐसे क्रॉस लाइन आप लोगों को ड्रॉ कर लेना है। जो मैं पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ ये टू एच पेंसिल है, आप लोग चाहे टू एच या फिर फोर एच पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हो। ये सिंपल सा अप्सरा कंपनी का पेंसिल है, आप लोग किसी भी कंपनी का पेंसिल का यूज़ कर सकते हो। तो ऐसे आप लोगों को क्रॉस लाइन करके आइज़ को ड्रॉ करना है। फिर उसके बाद आप लोग देखिएगा पैरेलली दो लाइन ड्रॉ करके नोज़ को ड्रॉ करना है। मैं जो जो स्टेप आप लोगों को दिखा रहा हूँ आप लोग वो फॉलो करते जाइए, आप लोग को डेफिनेटली अच्छा आउटलाइन आएगा ही। और उसके बाद आप लोग देखिएगा मैं फिर से एक क्रॉस लाइन ड्रॉ करूँगा और उसके बाद मैं लिप्स का ड्रॉ करूँगा। तो बड़ी ध्यान से आप लोगों को ऐसे ही आईज़ और नोज़ और लिप्स का ड्रॉ करनी है। ऐसे सिंपल मेथड की यूज़ करते हुए मैं कैसे कैसे किया। और फिर उसके बाद आपको ये जो क्रॉस लाइन है पहले शेड करने से पहले आप लोगों को ऐसे ही टॉम्बो मोनो इरेजर का भी यूज़ कर सकते हो। आप लोग किसी भी इरेजर का यूज़ करके जो लाइन है पहले उसको मिटा लीजिए, फिर उसके बाद sketching को स्टार्ट कीजिए। तो ब्लेंडिंग करने के लिए मैं सबसे पहले ही टू बी जो स्टेडलर का पेंसिल है उसका यूज़ कर रहा हूँ। थोड़ा सा एकदम लाइट शेड दूंगा, बेसिक सा मैं शेडिंग दिखा रहा हूँ आप लोगों को, ऐसे रियलिस्टिक शेडिंग नहीं दिखा रहा हूँ। जस्ट हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, Practice होगा इस पेपर में या फिर नहीं होगा। एट्टी जी एस एम वाला पेपर है तो इस पेपर में Practice किया जा सकता है ब्लेंडिंग करके, वो सबसे मेन चीज़ है। तो शेडिंग करने के मामले में मैं आप लोगों को बहुत सारे वीडियो में दिखाया था, पहले आप लोगों को लाइट टू डार्क ऐसे शेडिंग करना है। उसी तरीके से मैं इस वाले शेडिंग में भी दिखाऊंगा। पहले मैं यहाँ पर लाइट टोन देने के लिए टू बी पेंसिल का बहुत ही कम प्रेशर का यूज़ करके यूज़ कर रहा हूँ अभी। उसके बाद मैं जो जो डार्क पोर्शन रहेगा उसमें मैं सिक्स बी पेंसिल का यूज़ करने वाला हूँ। और ये जो मेथड है आप लोग फॉलो करते जाइए। आप लोग को डेफिनेटली स्केच शेडिंग और जो आउटलाइन का मेथड है आप लोग फॉलो करते जाइए। आप लोग चाहे आप लोग किसी भी पेपर पे प्रैक्टिस कीजिए, वो आप लोगों को सबसे ज़्यादा मैटर करेगा आउटलाइन। आउटलाइन आप लोग इस वाले पेपर में इजीली प्रैक्टिस कर सकते हो, क्योंकि ये जो आउटलाइन है आप लोग किसी भी पेपर पे प्रैक्टिस करने के बाद आपका जो पेपर है वो ख़राब नहीं होगा। ख़राब हो सकता है शेडिंग करने के वक्त। तो आईज़ और नोज़ में जब शेड कर रहा हूँ उस टाइम मैं देखा थोड़ा सा जो पेपर का ग्रैन्यूल्स है ना, पेपर का जो टेक्सचर है वो ख़राब हो जा रही है। ऐसे जो स्केच है वो तो आउटकम अच्छा मिलता है थोड़ा सा, पर आप लोगों का प्रैक्टिस के लिए सूटेबल है। पर अगर आप लोग ज़्यादा ब्लेंडिंग स्टम्प का अप्लाई करेंगे तो आप लोगों का जो पेंटिंग है वो ख़राब हो सकता है। इसमें स्मूथनेस और जो रफनेस वो मेंटेन किया नहीं जाता इस पेपर में, तो इसीलिए ख़राब हो सकता है। तो आप लोगों को मैं सजेस्ट करूंगा, अगर आप लोग बिगिनर हो तो आप लोग इस वाले पेपर पर यूज़ कर सकते हो प्रैक्टिस के लिए। और अगर आप किसी भी अच्छा स्केच करना चाहते हो तो आप लोग मीडियम सरफेस वाला पेपर यूज़ कीजिए, और फिर जो sketching के लिए पेपर सूटेबल रहता है उसका यूज़ कीजिए। तो आज के लिए इतना ही।
वीडियो को अगर पसंद आए एक लाइक शेयर ज़रूर करके जाना, और नीचे सब्सक्राइब का बटन है वो दबा दीजिए, और जो बेल आइकन का बटन है वो भी दबा दीजिए, और कमेंट करके बताइए मुझे ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ स्टे हेल्दी।